क्या आप भी उन लोगों में से हैं जो emotions Manage करना नहीं जानते, जो सोचते हैं भाई ये emotions क्या होते हैं और इनको मैनेज क्यों करना है? Let me tell you one thing, हमारे 80 टू 85% डिसीजेस emotions से स्टार्ट होते हैं। Emotions की वजह से हमारे बॉडी फंक्शंस डिस्टर्ब होते हैं और फिर कुछ ना कुछ बीमारी की शुरुआत होती है। और इसीलिए अगर आपको बीमारी से दूर रहना है और ऑफ कोर्स अगर आपको इमोशनली फिट और मेंटली अच्छी कंडीशन में रहना है तो इमोशनल मैनेजमेंट तो बहुत जरूरी है। अब ये इमोशनल मैनेजमेंट करनी कैसे है? पहली बात तो आपको emotions को पहचानने आना चाहिए। बहुत लोगों को तो लगता है मुझे कुछ अजीब लग रहा है या अनईजी लग रहा है या रेस्टलेस लग रहा है, मैं ठीक नहीं हूं, मैं टेंशन में हूं, इससे ज्यादा उनको पता नहीं चलता। तो पहले तो बहुत इंपॉर्टेंट ये है कि आप ये जाने कि आपको गुस्सा आया है या आपको अकेले लग रहा है या आप डिस्करेज्ड या बहुत दुखी फील कर रहे हो, अकेला फील कर रहे हो। एग्जैक्टली आपके इमोशन का फ्लेवर क्या है, इमोशन की आपकी शेड क्या है, वो जानना बहुत जरूरी है। जब तक आप इमोशन को जानोगे नहीं, पहचानोगे नहीं, उसको कंट्रोल कैसे कर पाओगे? तो पहला स्टेप तो ये है कि आपको emotions पहचानने आनी चाहिए। अब दूसरा स्टेप ये है कि आप उस इमोशन को एक्सप्रेस करें, क्योंकि अगर emotions दबे हुए रह जाएंगे तो किसी ना किसी दिन तो बर्स्ट आउट होके वो बाहर आ जाएंगे। तो अगर आपको emotions हेल्दी वे में एक्सप्रेस करने हैं तो या तो आपको लिख के एक्सप्रेस कर सकते हो आप, या तो बात करके। बहुत लोग कहते हैं कि हम सोचते हैं emotions के बारे में। उहुं, सोचने से मदद नहीं होती। या तो एक्चुअली बात करनी पड़ेगी या तो लिखना पड़ेगा। अगर लिखना बहुत बोरिंग लगता है तो हेडफोन्स डालिए, वॉक को चले जाइए और अपने आप से बातें कीजिए। <laughs> बहुतों को तो ये अपने आप से बातें करना ना थोड़ा मेंटली डिरेंज सा लगता है। कोई बात नहीं, लेकिन अपने आप से बातें करने जितना अच्छा तरीका emotions एक्सप्रेस करने का मुझे तो नहीं पता। देखिए क्या होता है ना, आप कितने भी इमोशनली क्लोज हो आपके पार्टनर से या फ्रेंड से या मम्मी डैडी से या सिबलिंग से, आप सारी बातें उनसे नहीं शेयर कर सकते। सो, अगर अनएडिटेड मतलब बिना किसी पर्दा रखे हुए सारे emotions अगर आपको एक्सप्रेस करने हो तो आप खुद पे सबसे ज्यादा ट्रस्ट कर सकते हो। तो आप खुद को सारी बातें बोल के आपके emotions एक्सप्रेस कर सकते हो। इसके बाद ना मन बहुत हल्का हो जाता है और मन बहुत न्यूट्रल भी हो जाता है। तो इमोशनल मैनेजमेंट से लेके फिजिकल wellbeing तक हर चीज के लिए आपको emotions को अच्छी तरह से जानना और एक्सप्रेस करना बहुत जरूरी है। तो ये मेरे बताए हुए तरीके जरूर इस्तेमाल कीजिए और मुझे भी बताइए क्या आपको हेल्प हुई।